साइंखे रहे हैं, प्रार्थना बहुत सुंदर और सरल होती है, पर उतनी ही बलशाली भी होती है, प्रार्थना करने वाले के लिए भी और जिसके लिए प्रार्थना की जा रही है उसके लिए भी, इसलिए हमेशा प्रार्थना करो सब के लिए, सब को प्यार बांटो अपने परिवार में भी, सब के साथ प्यार से जीवन व्यतीत करो, तुम्हारे आज के निर्ने आने वाले भविष्य भी तै करता है, इसलिए सोच समझकर निर्ने लो, कल जो समस्या तुम्हें बहुत बड़ी लगरी थी न, असल में वे बहुत छोटी सी समस्या है, विश्वास करो म और पर शक्ट वोह magic lessky baird, not just to you, for praying for others, but also those for whom she have prayed. So pray for everyone not just for yourself. Love all, including your family, live with your people around you with love. Your decisions of your d professora, will decide your future too. So think carefully and decide anything in life. The problem that seem very big yesterday to you is very small in reality. Believe me and stay blessed.